पार सब लोग जुड़ जाये ना मैसेज आ से श्टक सब लोग जुड़ जाये तो फिर मैं बात करूँ एक बार मुझे ग्रूप में मैसेज करके बता दीजिए आप लोग आ चुके आप लोग भी अभी मजबूरी ये है कि जुम्मे में पतनी टेक्निकल इश्यू है जैसे जुम्मे में आपके साथ नहीं आ पा रहा हूँ पर खेर एक दो क्लास में समस्या होगी सुरू सुरू में फिर आगे प्रॉब्लम नहीं होगी तो जब तक अगर डाउट्स पूछना है या कुछ डिस्कस करना है तो जो हमारा ग्रूप बना हुआ है उसमें एक बार मुझे मैसेज कर दोगे तो मैं क्लास से स्टार्ट करूँ अगर आप लाइव आ चुके दो-तिन दिनों में ये प्रॉब्लम शॉल हो जाएगा तो टेकनिकल इश्यू के लिए प्लीज इस पर मैसेज मत कीजिएगा मुझे फिर दिख नहीं पाएगा आपके मैसेज जो भी डाउट्स होगा उसके लिए ठीक है तो श्टार्ट करें क्लास कल की क्लास में अच्छा वॉल्यूम में प्रॉब्लम आ रही है अरे ख्याल से वॉल्यूम आपको मैनेज करना ठीक है आप एपने तरब से देख लीजिएगा वॉल्यूम में प्रॉब्लम आ रही है तो थोड़ा सा मैनेज किजिएगा मैं कोशिश करूँगा थोड़ा लाउडली बोलने का ठीक है तो कल की क्लास में जो discussion किया था वो discussion किया था हम लोगों ने, कुछ पढ़ा नहीं था हम लोगों ने जो discuss किया था लाइव का option technical issue में आप जो बात करोगे वो त्री लोक सर का मैंने आपको नंबर दिया हूँ तो आप स्रियाश उन्हें कॉल कर सकते हैं ठीक है तो निशीता गुड इवनिंग अब मैं क्या करने जा रहा हूँ अब मैं सिधा क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ ठीक है लाइब का ऑप्शन के लिए आप त्री लोक सर को कॉल कीजिए जिन जिन लोगों को प्रॉबलम हो रही है सुबह अंदिव अगी रहस जो भी हो तो अब डिस्कस कर रहा है कि यार हमें अब आगे कैसे बढ़ना है सबसे पहले मैंने कली बताया था कि मैं जो क्लासिस लूँगा आज जो मैं पढ़ाऊंगा वो बिल्कुल बेसिक चीज़े पढ़ाऊंगा मैं यह मान के चलूँगा कि यार आपको FM का कुछ भी नॉलिज नहीं है आपको time value of money भी नहीं आता है क्योंकि उसके बिना हमारा SFM एक मैंने दो copy बनाने के लिए बोला था एक जिसमें class notes रहेगे वही questions रहेगे जो class में करवाई जाए और एक copy वो बनेगी जिसमें homework question है homework मिलेगा आपको class work क्योंकि यार बहुत सारे questions है बहुत सारे questions है भाई तो करते करते अगर revision करने जाओगे ना तो बड़ी दिक्कत में पड़ोगे तो revision करने जाओगे दिक्कत में पड़ोगे इसलिए मैं कहता हूँ कि homework copy में बस एक बार हम homework कर लेंगे उसके बाद हमारा काम खतम हो जाए ठीक है classwork वाली जो है वो revision के काम आई है और मैं तो आपको revision करवाऊंगा तो मैं आपको classwork copy से ही revision करवाऊंगा तो जो capital budgeting start करना है हमारा पहला जो chapter रहेगा वो रहेगा advanced capital budgeting उससे बहले कुछ topics हमको करना पड़ेगा और जो आपका class notes है class copy है उसमें पहला topic लिखोगे basic concepts basic concepts actual में कोई class नहीं है basic concepts में time value of money यह सब पढ़ाऊंगा जिन बच्चों को ऐसा लगता है कि यार यह सब तो time pass है हम लोगों को आता है तो वो चाहे तो class छोड़ सकता है पर मैं मान के चल रहा हूँ कि बच्चों को कुछ नहीं आता है मैं मान के चल रहा हूँ कि बिल्कुल basic label से हमको पढ़ना पढ़े ठीक है ठीक है सर start कर रहे है मैं अब messages पर ज़्यादा ध्यान नहीं जूँँगा जो technical problem आ रही उसके लिए तो मेरे सास सत लिखना start करोगे सबसे पहले basic concept जी मेरे सास सत जो आपके main copy है ना उसमें लिखूँगा धीरे धीरे करेंगे class बहुत ज्यादा जल्दी नहीं है आराम से प्लीज technical issue जो हो रहा है आपको यहाँ whatsapp में आप message मत कीजिए मुझे read करने में दिकत हो रही है बार-बार messages में के सामने आ रहे है तो कोशिश कीजिए आप सीधा त्री लोग sir को call कर लीजिए नमबर आपके पास है technical stop का आपने को ठीक है कोशिश रहेगी अभी हम एक गंड़ा चलेगी ऐसा भी हो सकता है कि आपको बोर लगने लगे फोड़ा सा पाच मिटका water break ले लेंगे फिर start कर it means हमारी class करना है मतलब दो गंड़े करना और बहुत headache लेके काम नहीं करना आराम से करेंगे दीड़े तो basic concepts में सबसे पहले हमको पढ़ना मेरे सासत लिखना भी first हमें पढ़ना सबसे पहले time value of my time value of money तो already हमारा किया हुआ है बहुत अच्छे से CA Inter में भी किया हुआ था और इसके अलावा हमारा foundation में भी किया हुआ time value of money तो issue आपका किया भी होगा तो भी हम तर इसके बाद क्या करना second इसके बाद करना हुआ एक topic पढ़ना है का नाम है expected return and standard deviation expected return and deviation तो time value of money सबसे पहले करेंगे मेरे साथ लिखते जाना एक तो करेंगे time value of money दूसरा करेंगे expect return and standard deviation third number concept of beta बीटा नाम सुना है कभी पढ़ा था ये बीटा नाम सुना सुना लग रहा है standard deviation नाम भी सुना सुना ले तो बीटा नाम कहीं ना कहीं पढ़ा है बेटे वहां जो पढ़ा है वो बीटा को आप छू कर निकले हो यहां detail में बीटा पढ़ना पढ़ेगा लेकिन यहां मुझे रफली हलका सा knowledge देना पढ़ेगा class start करने पहले ठीक है 4th normal distribution table normal distribution table lock table lock table यार खुता क्या था खुब तो लॉक किया बेटे यहां यूज है lock table क्या है अच्छे से धंग सी यूज है यार यह normal jet table बोलते है यह normal distribution table है क्या है एक बार note कर लेजिए फिर मैं डिस्कुस करें normal distribution एक बार लिखवा देता हूँ और फिर आगे डिस्कुस करें फिप्त और लास्ट में बढ़ेंगे कॉंसेप्ट ओफ कंपाउंडे कॉंसेप्ट ओफ कंपाउंडे ठीक है जह time value of money सबसे पहले है सर यह standard deviation क्या होता है expected return क्या होता है और भी आएगा covariance क्या होता है correlation क्या होता है और यकीन मानो इतना ज़्यादा यूज है इसका इतना ज़्यादा यूज है बस एक बार आपको समझना पड़ेगा कि क्या क्या चीज़े होती है बस मुझे आपका यहां साथ चाहिए पहले आराम से basic चीज़े समझ ले आज की class का target क्या है आज की class का target है कि हम पहले time value of money अच्छे से कर ले और उसके बाद time मिला time बचा तो expect return और standard है और हो सकता है आज ही की class में आपको यह समझ में आ जाए कि आर share market में इन सब चीज़ों का बहुत ही जोरदार यूज है बहुत जोरदार यूज है ठीक है अगर लिख लिया है तो please एक बार yes करके लिखो तो मैं आगे चलूं I hope कि लिख लिया होगा किसी का reply नहीं ओके बस ऐसे बता दिया करो यार थेंक्यो थेंक्यो विन है चलो अची अब आगे बस ऐसे बता दिया करो मुझे पता नहीं लगता कि आप लिखते हो लिखना ज़रूरी है अभी ठीक है इश्या है चलो बहुत अच्छा लग रहा है कि सभी लोग आप में आराम से आपके साथ connect हो पाऊंगा अभी दो-तीन दिनों के लिए ऐसे connect हो पाऊंगा उसके बाद तो आप मेरे सामने होगे तो और मज़ाएगा बढ़ाने श्टार्ट कर रहे हम लोग फड़ा फट से हम कर रहे है time value of money मेरे साथ लिख रहे हो अच्छ फस्ट लिख रहे हो time value of money time value of money सबसे पहले discussion करेंगे future value of cash flow तोई चीज पढ़ाना हमाई future value of cash flow और दूसरा discuss करेंगे present value of cash flows future value of cash flows present value of cash flows time value of money सर होता क्या है यह बताओ यह बच्पन से बढ़ है मुझे time value of money नहीं बताना है कि सर आज जो रुपिया की वैल्यू है future में जो रुपिया की वैल्यू है उसके आज की value क्या होगी कोई important नहीं है हमारे लिए अभी बस इतना आपको सुनना है कि मेरा काम है आपको meaning नहीं समझाना meaning आपको आता है future value क्या होता meaning आता है मुझे इस calculator को यूज करवाना और यकिन मानो इस calculator को यूज करोगे तब ही बात होगी तो सबसे पहले पहला point बस दोई चीज करवाना मुझे और कुछ नहीं इसी में time लगेगा एक future value of cash flow और एक present value of cash flow और क्या आपको formula याद है अगर याद है तो please बूल जाईए पूरे SFM में formula नहीं पढ़ाने वाला हूँ formula में बड़ी दिक्कत होती है formula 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 हम logic से करेंगे हर हर काम logic से करेंगे स्टार्ट कर रहा है first लिखोगे future value of cash flow first point लिख रहा है future value of cash flow first value of cash flow एक example ले रहा हूँ और example से ही बात करूँ में सीधा formula लिखकर आपके सामने आराम से जवाब देना सोच समझ कर ठीक है लिखोगे example example से बात कर रहा हूँ मेरे साथ साथ लिखोगे ये example आपको काम आएगा सीधा लिखोगे example number one राम पांट्स टू इनवेश्ट पीज वन लेक लगेगा ही नहीं कि ऐसे फिम पढ़ लेगा बिलकुल आसान सब्दों में बढ़ा राम के पास बहुत पैसा है एक लाक रुपए इनवेश्ट करना चाहता है कितने पर्षेंट पे सर at the rate 10% पारेनम एक लाक रुपए को बैंक में जमा करना चाहता है और किस रेट से जमा करना चाहता है 10% पारेनम और मुझे बताईए calculate amount to be acute with interest interest मिलाकर कितना मिलेगा if investment पर one year अगर एक ही साल के लिए investment किया जाता है पैंक में जमा किया जाता है एक लाक रुपए 10% के हिसाब से एक साल के लिए तो राम को एक साल बाद with interest कितना रुपए मिलेगा तर मान लो एक साल के लिए जमा नहीं कर रहा है मान लो वो तो बता सकते हो with interest कितना पैसा मिले तर मान लो दो साल के लिए जमा नहीं कर रहा है मान लो वो तीन साल के लिए जमा कर रहा है टाइम पास लगेगा लेकिन बिना कि सुनो क्यों जरूर यह सब उसकी एक वज़ा यह भी है कि multiple choice question आया है multiple choice question आया है तो यह calculator का यूज हमको करना पड़ेगा और यह सारी चीजे तो कामा नहीं है तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ राम एक लाक रुपय जमा कर रहा है दस परशन के साबसे अगर एक साल के लिए करता है या दो साल के लिए करता है या चार साल के लिए या फिर लाश्ट दस साल के लिए जमा करता है तो question यह है कि राम को with interest कितना पैसा आराम से करेंगे concept है, logic है, logic के साब और मैंने भी का ना कि मैं लगने नहीं दूँगा कि आप CA final में पढ़ड़ें 100 पढ़नी मेरी या इंठी बिलुकुल आम आदमी भी यहां बैठ जाए ना इसने CA इंटर भी नहीं किया उसको भी समझ में आ जाए बस target मेरा यही है हाँच करें तो चलो start करें एक साल के लिए अगर एक लाख रुपए 10% के हिसाब से जमा करें तो कितना पैसा मिलेगा इटमिस एक लाख रुपए कब जमा कखिया जा रहा आज और मुझे कब का पैसा चाहिए एक साल बात का मुझे कौन सा value चाहिए present value की future value future value एक साल बात का value ठीक है अब मैं बनाने जा रहा हूँ अगर एक साल के लिए जमा किया जाए तो तो लिख रहा हूँ एक साल के लिए जमा किया जाए तो कैसे निकलते हूँ हाँ जी एक लाख रुपए दस पर्षंड के एक साल के लिए जमा किया जाए तो कितना पैसा मिले कुछ बच्चे बोलते हैं बड़ा सिंपल है एक लाख दस दस पर्षंड यही तो होता है नघर जलत है इटमिस इग्जाम में ऐसा लिखोगे क्या एक लाख प्लस दस पर्षंड कैल्कूलेटर में चलाओगे तो बिल्कुल सही है एक लाख प्लस दस पर्षंडeen एक लाग दस जार, एक लाग दस जार मिलेगा, बिट्टे, नमबर नहीं मिलने वाले हैं, IACAI इतनी बुरी तरह से नमबर काट रहा है, आपको विस्वास ही नहीं होगा, कि यार कैसे कट गए, मेरे पास अभी RTI से बहुत सारे बच्चों के कोश्चन पेपर आए, उन्होंने answer sheet पहुचा है, मैं आपको दिखाऊंगा पका, आपको जरूर ऐसा लग रहा होगा, कि यार किसर ऐसे भी नमबर कट सकता है, इस पे नमबर करेगा, कटेगा, एक लाग प्लस दस परशन ऐसा लिखने से क्या, एक लाग दस जर आजाता है, कैलकूलेटर में जाता है, कैलकूलेटर नहीं चलेगा, it means, मैं सीधी सी बात बोल रहा हूँ, अगर आप यह लिख रहा हो, तो यह टोटल गलत है, यह नहीं चलेगा, एक लाग प्लस दस परशन नहीं चलेगा, हाँ, निशीता सही है तो बच्चों का जो कोश्चन आना निशीता का जवाब आया सर वन लैक इंटू वन पॉइंट वन जिरो यूट्यूब में मेरा वीडियो डला है आदे से ज़्यादा पबलिक को ये दिक्कत है कि सर रेट है दस परशंट तो वन पॉइंट वन जिरो कहां से आया बिलकुल सही बोल रहा हूँ अगर जवाब भी आप ही दे तो एक लाख है एक लाख अगर उनका ये कहना सा रेट तो दस परशंट है तो फिर दस परशंट है तो आप वन पॉइंट वन लिक्क है से एक्चुल में एक लाख प्लस एक लाख दस परशन को क्या मैं 0.10 लिख सकता हूँ हाँ बोलू हाँ अब देखो जुगाड़ एक लाख इंटू 1 ठीक है सर दस एक लाख इंटू 0.10 क्या एक ही बात है तो आप टाइम पास करूँ में टाइम पास नहीं करूँ जरूरत पड़ेगे आपको आप इतने आसानी से मत लेना चीजो सर वण क्यों लिखा वए वण ही तो होता ना भी लिखा हूँ या लिखो भी तो भी कोई दिख लें अब ये दोनों तो common है तो sir ऐसा कर लेते न एक लाख और सीधा one और ये तो one point one zero principle ये हो गया with interest yes principle with interest तो ये जो answer आएगा ये कितना आएगा sir ये आजाएगा एक लाख दस जार एक लाख दस जार simple सी बात है ये किस का formula एक्चुल में और क्या निकाला जा रहा है present value निकाला जा रहा है future value मैं simple सी बात बोलों इतना ना भी लिखवाता तो भी चलता मैं आप से बोल रहा हूं कि future value निकालने का formula है future value निकालने का यहां मैं formula लिखवा रहा हूं future value is equal to दिखोगे सहब पहली class से आपको समझना ज़र रही है present value one plus कुछ बच्चे आर भी लिखते कुछ बच्चे आई भी लिखते कोई फरक नहीं पड़ा आर मतलब rate of interest कुछ आई भी लिखते interest rate हम आर लिख रहे हैं आर का यूज करें one plus आर फुदा power and ठीक है उस हिसाब से एक साल बात का value निकालूँगा weight interest तो एक लाक multiply किससे करूँगा one point one zero power तो एक ही है तो answer कितना चाहेगा अगर मैं एक साल के लिख जमा करूँ तो answer जाएगा एक लाक चलो जल्दी से बात करो अगर दो साल के लिख जमा करें तो answer चाहिए एक लाक रुपए दस प्रतिश्यत के हिसाब से मैं दो साल के लिख जमा करूँ तो बताओ दो साल बात with interest मुझे कितना पैसा मिलेगा कुझे आपका साथ चाहिए जल्दी जल्दी बोलो एक लाक रुपए अगर मैं 10% के हिसाब से दो साल के लिख जमा करूँ एक साल है कि दो साल एक लाक एक की सजार 1,21,000 सभी का आंसर है आपको कैसे पता लगा कि मैं कमपाउडिंग कर रहा हूँ अच्छा एक बात सुनो एक बात सुनो अगर आपका आंसर आ रहा है प्रशान्त 1,21,000 शुभाशो कभी 1,21,000 सुबेंदू कभी एक लाग 21,000 है भाई साब आप कैसे एश्यूम कर लिया कि कंपाउनिग हो रहा है करके आप नहीं समझ रहे हो मैं गहरो मैंने बैंक में पैसे जमा किया ठीक है इस साल इंट्रेस्ट कितना मिला इस साल सर इस साल एक लाग का 10 परशेंट 10,000 रुपए इंट् तो आंसर एक लाग 21,000 भी आ सकता था एक लाग 20,000 भी आ सकता था आपने कैसे एश्यूम कर लिया मुझसे पूछे बिना कि आंसर सार हम कंपाउनिंग कर रहे है क्यों कंपाउनिंग कर रहे हूं कभी का आंसर एक लाग 21,000 आ आश्यर की बात कि बिना कुछ कह आप समझ कैसे गया कि मैं compounding की बात करूँ खिर से सर financial management में अगर बीच में interest withdrawal के विशे में कुछ ना लिखा जाए तो हम यह मान के चलेंगे कि एक बार पैसा जमा कर दिया पीच में हम interest withdrawal नहीं करेंगे हम सीधा दो साल बाद ही पैसे ने करेंगे ठीक it means एक लाख पहले साल हो गया तो total कितना हो गया एक लाख दस जार और अगले साल जो interest मिलेगा वो किस पे मिलेगा एक लाख दस जार पे 10 person मतलब कितना मिलेगा 11,000 तो total मिलाकर कितना आ गया आपका मैं कभी भी आपके साथ धोका कर सकता था धोका मैं कभी भी करूँगा अभी आज आने तो टेस्ट पेपर होगे तब मैं देखता हूँ कि कितना दिमाग चला अभी तो 1,21,000 बोल दिया बहुत अच्छी बात क्या एजम्शन ले रहा है हम लोग हम एजम्शन ले रहा है कि यह जो इंट्रेस्ट मिलेगा यह compounding hook ठीक है यह जो बीच में है वो annual compounding हुए हाला कि formula लिख लिए था आपने तो आपकी तो lottery लग गई थे और formula के हिसाब से ही मैं चलूँ formula के हिसाब से future value is equal to present value कितना है 1.10 power 2 आपको पता है इस बार का जो paper आया था S.F.M. का पता तो हो गई ऐसा तो है ने छोटी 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 चीज़े पूछा है यार यही छोटी छोटी पारिक्यों से नहीं देखोगे तो गलती सर तो हमारा सही है ना सबसे पहले 1.10 1.10 फिर क्या करते हैं into equal to तो दो बार हो गया फिर से बता रहा हूँ बच्चे इसमें भी confused होते हैं मैं आपको यह बोल रहा हूँ कि मैं मान के चल रहा हूँ कि मैं बिल्कुल basic से चल रहा हूँ मैंने कैसे calculator में कैसे किया 1.10 into equal to into equal to किया तो वैसे कितने बार हो गया दो बार और into क्या कर दिया मैंने 1 लाग ठीक assumption क्या चल रहा है assumption यह जो भी point में बोलते जा रहा हूँ जहां आपको ऐसा लगता है कि लिखना चाहिए वहां लिख लेना में बहुत सारी चीज़े लिखवा नहीं सकता ठीक क्योंकि यह basic चीज़े जा ठीक है सर बाद समझे में आठती है compounded annually कर चलो जह फटाफट से बोलना अगर पैसा चमा किया जाहरा कितने साल के लिए फ़ा अब मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा अब आप समझ गया हो कि क्या करना तो बताओ future value क्या आएगा फीक लाख 1.1 फ़ावर क्या हो जाएगा फी फीक है इशा और PBA कोई प्रिशान्त है तनिश्क है आगे मिलो बैं आप से बदला लूँगा अभी तो फटाफट से जवाब आ रहा है 1.33 था उचर 100 मानना पड़ेगा आगे मिलोगा ना बैटेया आज आप ही आज की क्लास याद रखना हो कल की क्लास याद रखना है मज आएगा बिल्कुर देखो मैं कैसे फसाथा हूँ तो यहां हो गया फाइनल क्या गया कैसे किया कैसे भाई किया कैसे किया ऐसे कैल्गुलेटर की बात करो कैल्गुलेटर कैसे चलाया कैल्गुलेटर ऐसे चलाया 1.10 ठीक इंटू इक्वल्टू किया तो कितने बार हो गया दो बार फिर इक्वल्टू किया तो कितने बार हो गया तीन बार ऐसी करते थे नहीं और याद करो हाँ सर इंटू इक्वल्टू किया तो दो बार 1.10 इंटू equal to किया तो दो बार, फिर equal to किया तो तीन बार, और फिर into क्या कर देंगे, एक लाक answer यही आ जाएगा, और answer क्या आएगा हमारा क्या आएथा, रुपीज 1,33,000 बिल्गों सही है, सभी बच्चों का सही है ठीक है, मुझे उम्मीद नहीं थी कि आपके जवाब इतने जल्दी-जल्दी आएगे, कल से मैं प्लान बना किया हूँ, मेजा target बस एक ही रहेगा कि आप से मैं गल्ती करवाँ, target बस यही बना किया हूँ, आप से गल्ती करवाँ, ठीक है सर, तीन साल का हो गया, चलो जी सर, चार साल पूछा की नहीं पूछा हूँ, हाँ, चार साल का भी पूछा होगा, क्योंकि उसमें एक concept समझना ना, अगर पैसा जो जमा किया जा रहा है, हाँ, बच्चों ने answer भी निकाल के रखी लिया होगा, मुझे आप से उम्मीद है, answer निकाल लिया होगा, 146, 410, प्रशान्थ है, पांशु है, इशा है, बी-बी है, मुझे नाम नहीं दिख रहा, actually winner है, 146, 10, खीक, एगरी हूँ, इसको calculator में कैसे शॉल किया, काश आप ये भी बता दू मुझे, जब इतना बता दिया, अकरेक आंसर है, तनिश्क, calculator में कैसे शॉल किया, एक लाख, किस, इन्टू, नहीं यार, इक्वल टू, दो बार, अच्छा, किश्या का कहना ये है, किस तक एक लाख, इन्टू, इक्वल टू, फिर इक्वल टू, इन्टू, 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 ये भी काम आएगा जो मैं करवाने वाला हूँ, दूसरा मेरे पास भी एक तरीका है, हाँ ची, अंस का और सुभेंद्यू का सभी का सही है, सभी का आंसर एक जैसे ही आ रहा है कि हम करेंगे ऐसे, एक लाग इन्टू इक्वल्टू किया तो दो बार, पर एक बार है मैं पावर का यूज़ करूं, सुनो कैसे पावर का यूज़ करूं, वनपॉइन तो इंटू एक्विल्टू किया तो दबलो çो गया और फिर इंटू इक्विल्टो डू किया तो ऑर प्थिर इंटू इक्विल्टू किया तो आटोमेटिक āर हो गया हाँ समझ रहे होना Chair अच्छा आंसर दोनों से क्या एक ही आएगा देख लेते जर 1.10 into equal to into equal to हाँ आंसर तो एक ही आएगा तो सुनो बच्चो सुनो इसका यूज होगा ऐसा नहीं है कि होगा नहीं आज नहीं तो कल इसका यूज होने वाला है क्योंकि यार जब 20-20 साल आएगा ना 30-30 साल के लिए investment आएगा फाइनसर हमार 30-30 साल के लिए investment के लिए आएगा ना तो ये shortcut काम आएगा ठीक है तो कहीं नोट कर ले ना काम आएगा calculator का यूज केज ठीक है सर बात हो गई एक साल दो साल हम क्या निकालने जा रहा है हम निकालने जा रहा है future आगे चले उसके बाद कितने साल के लिए उसके बाद सीधा दस साल के लिए for 10 years कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर आप बहुत स्लो पढाते हैं मैं ऐसी पढाऊंगा भई ऐसी पढाऊंगा उतने ही टाइप में क्लास कतम करूंगा लेकिन target यह है कि मैं एक एक चीज अच्छी से समझा दो for 10 years एक answer आया है 259 सुभांसू का answer है 259374 देख दूँ क्या हाँ सर लिग देजी 259 374 और कोई है एक answer आच चुका है प्रशान्त का भी 259374 आप से ज़्यादा क्यूमित है तनिस्क कह रहा है 1.1 into equal to 9 बार करेंगे सर तो answer इतना ही आएगा बिलकुल ऐसे भी करें मेरे पास और एक trick है ना यर तनिस्क और एक trick क्या होगी सोच के बताओ ये वाला trick कुछ कोई है जो जुगाड कर सकता है ये वाला इसका कुछ हो सकता है कि बस answer वही आए जो आपने निकाला 25937 अच्छा सिवांगी का है 313842 देखो कहीं गरबढ है ज्यादत तर answer है मेरे पास 25937 देख लेते हैं 1.10 पावर क्या हो जाएगा 10 एक विने वगिरा सब का कहना है आप सीधा सीधा करो एक सिंपल टेक्निक है 1.10 इन्टू एक्वल टू कितने बार हो चुका है दो बार हो गया ऐसा ऐसे 3 बार, 4 बार, 5 बार, 6 बार, 7 बार, 8 बार, 9 बार इस तरह से करो और 10 बार answer आजाएगा ऐसा आप लोगों का कहना ऐसा आप लोगों करके देखू 1.10 इन्टू एक्वल टू दो बार 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 इन्टू एक लाक final answer यह है जो ज़्यादतर बच्चों का आया है 2, 5, 9, 3, 7, 4 पर मेरा यह कहना कि मेरे पास और एक ट्रिक आची दूसरा क्या ट्रिक हो सकता मैं आपसे यही कहा था देखो यार सुनो मेरी बात समझो अभी ना 1.10 1.10 equal to मैं आपसे बात करता हूँ फिरा यह कहना 1.10 अब ध्यान से समझना मैं क्या बहूँ 1.10 into equal to किया तो बोलो कितने बार आ गया और दो बार हो गया फिर equal to किया तो बोलो कितने बार हो गया तीन बार हो गया सर फिर equal to किया तो कितने बार हो गया चार बार हो गया सर और फिर equal to किया तो कितने बार हो गया पाच बार हाँ बिल्गुल किशन शाही बोल रहा है और फिर पाच हो गया तो उसका डबल कर देते नहीं इंटु इक्वल टू हाँ मैंग बिल्कुल सहीं किशन का भी शहीं है मैंग का भी शहीं तो बस मैं यह कहा रहा हूँ पावर के साथ थोड़ा खेल के साथ सर सुनो ना यह इसी ताम जहाम करने यह बहुत प्यारा लगना थोड़ा ऐसे भी कर लो पर मैं यह कहा रहा हूँ कि जैसी पावर जो आया जहां तक पहुचे और फिर इंटु इक्वल टू करते तो उससे डबल हो जाता है ठीक है सर अब जब कोशन आएगा तब देखा जाएगा ठीक है बात खतम करें अभी मैं एन्यूटी पे नहीं पहुचा हूँ फिचर वैल्यू अप एन्यूटी पे नहीं पहुचा हूँ अभी तो मैं जो बात कर रहा हूँ वो बात कर रहा हूँ सिर्फ नॉर्मल फिचर वैल्यू निकालने का फॉर्मूला है सर future value निकालने का formula क्या था सर जो भी present value होगी 1 प्लस R to the power N agree इस formula से क्या आप present value निकालने का formula बना सकते हो हाँ into equal to 5 times भी करोगी तो भी हो जाएगा हाँ मैं आगे निकल चुका हूँ तो अब मेरा question सुनो के ध्यान से future value निकालने का formula है present value 1 प्लस R to the power N तो मैं यह कह रहा हूँ क्या हम कुछ ऐसा करे अधिकतर formula बहुत सारे formula है मैं खुद derive नहीं करने वालू मैं आप से पूछूँगा कैसे derive हुआ समझाऊँगा में बाद में वो मेरी duty है पर derivation तो आपको ही सीखना पड़ेगा और आप अगर derivation करोगे जिंदगी भर वो formula याद रहेगा कितने भी formula हम derivation करें तो मेरा ये कहना है कि future value मेरा बस इस से future value मतलब पता है हमको मैं present value निकलने का formula में बात करूँ तो सर बहुत आसान है present value निकलने कि 1 प्लस r इधर कर देते न तो formula हो गया है सर future value divide कर देंगे 1 प्लस r to the power n ठीक है तो अब मैं जो करवाने जा रहा हूँ अभी हमने क्या formula एक ही पढ़ा और हमने क्या पढ़ा हमने future value निकलने का formula हाँ बिल्कुल सही future value तो मांशों शही है future value divided by 1 प्लस r याद रख लेना एक बात अच्छे से पूरा SFM में present value होने है पूरा SFM चाहे आप capital budgeting करो चाहे आप derivative करो चाहे आप forex करो चाहे portfolio management को बिना present value future value काम का नहीं है जब लगेगा तब लगेगा दो-चार question में लग गया तो लग गया present value काम का है भाई expert knowledge चाहिए present तयार हो सर हमको आता है आज देख ही लेती है न कि कैस कितना आप तयार हो जाओ दिखोगे example number 2 धीरे धीरे काम करेंगे मैं आपसे पहली बता दूँ अधिकतर examples अधिकतर chapters में अधिकतर मतब advanced capital budgeting को छोड़ दिया जाए तो सारी examples book में लिखे हुए रहेगे तो आपको copy में note नहीं करना पर और जितना भी concepts है जो मैं लिखवाओंगा अभी तो इसमें कुछ लिखवाने वाली बात है नहीं ये सब आपको आता है पर अधिकतर जो भी मैं लिखवाओंगा आपको लिखना पड़ेगा concepts अपनी copy में लिखना हो concepts book में नहीं लिखे रहेगे आपको लिखना पड़ेगा जब तक concepts book में नहीं लिखोगे तब तक मज़ा नहीं आएगा मतलब copy में तो copy एक बार देखोगे न copy तो लगेगा ये concepts लेगा examples मैंने book में दे दिया है क्योंकि या time बहुत लगता है examples लिखवाने पर अभी ये basic से तो examples लिखना पड़ेगा तो अभी क्या कर रहे थे हम सर अभी जो हम कर रहे थे future value of cash flow अब क्या करेंगे अब करेंगे और formula सी simple सा बात है अब लिख चुके अब लिखोगे दूसरा present value of cash flow दिखोगे present value of cash flow फिर दोनों को मैं mix करने वाला तेरा target है आपको confuse करना और आपका target है बचना हमारे और आपकी बीच में competition ही कैसे हो जाए है तो अब लिख रहा है second top तो मैं बोल रहा हूँ present value of cash flow फॉर्मूला आप बता चुके हैं मुझे और आपने बताया सा present value निकलने का फॉर्मूला है इसको note down कर लीचे और अब होगा competition आपके और मेरे बीच में ठीक है है मैं ऐसे questions पूछूंगा आप confuse हो जाओ बस और आप अगर जवाब देदें तो चल हो जायाना सर हम तयार हैं बिल्कुल यह फॉर्मूला लिख लो पहले फिर देखते हैं लिख लिया होगा example number one खोटा सा example है छोटे छोटे example से पर बाद अगर मैं कहूं future value रुपीज one lakh five thousand और सर रेट कितना है rate है one point one two सर यह future value कब का है second year end का second year end में मुझे आज मैं bank में कुछ पैसे जमा करना चाहता हूं कितना जमा करना चाहता हूं वह नहीं मालूम पर future value second year end में मुझे एक लाग पच्चीज़ रुपए मिल जाएगा rate one point one two की 12% तो यह लो भाई 12% और rate है 12% per annum per annum समझी गए हो गया अप और मुझे क्या निकालना मुझे निकालना present value मैं time pass नहीं करना चाहता हूं मैं present value चाहता हूं आपसे और जल्दी से answer चाहता हूं अगर मैं simple सब्दों में बलूं आज कितना पैसा जमा करूं कि 12% के हिसाब से दो साल बात मुझे 125,000 मिल जाए एक answer आ गया तनिस्क का 99649 वाउ बहुत सारे बच्चों पूछूंगा बटे ऐसे नहीं निकाला कैसे निकाल तो लिया क्या पता चिटिंग कर लिया हूं answer आ गया रुपीस 99649 मेरी कोशिश क्या है मेरी बात समझे अभी ना बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हो गए उनको ऐसा लग रहा हूंगा यार ऐसे इम पढ़े है क्या पढ़े है यार यह तो टाइम आखरी क्लास तक आपको ऐसा लगेगा बहुत आसान था बस मेरा वही टार्गेट है हम आया कैसे तो एक आंसर आया सा प्रेजेंट वेल्यू निकान लेगा वान लैक पाइप था हो जैन वाइडिट बाए वान पॉइंट वाइड पावर टू यही है ना हाँ बोलो तो कैलकुलेटर में कैसे मज़ा जाएगा यार जूम में रहोगी ना जब आपस में बात होगी ना हमारी तो मुझे पढ़ाने का अलगी मज़ाएगा क्योंकि अभी मैं बोलता हूँ चलो कैलकुलेटर में कैसे करोगे तो आपको टाइप लिखना पढ़ रहा है और कास मौका मिल जाएगा आपको मेरे साथ बात करने का पढ़ाने का अलगी मज़ा जाएगा कोशिश कर रहा हूँ जल्दी कितना हो सकता प्रॉब्लम शाउट आउट होगी और तब पढ़ाने का जो मज़ा आगा आपके साथ बात करने में अभी बस ये है कि भाई साव इसको किया कैसे calculator में पेन वापस नहीं चला सकते कि वापस इसको फिर से लिखेंगे step number one में ही करेंगे ये नहीं करने वाला हूँ मैं इसको लिखूं कैसे stall कैसे करूं पानी प्लिए 1 divided by 1.12 equal to equal to into one like 25,000 विन्यका अनुशर सभी वाकई यार विश्वास नहीं हो रहा ग्रूप में आप खुद भी देख रहे होगे बच्चे कि सब की अलग अलग टेक्निक सब अपने अलग अलग तरीके से बता रहे है मैं भी अपना तरीका बता दूं क्या हाँ खीके सर आप भी बता दूं अपना तरीका मेरा क्या यार सभी लोग ऐसा करते है हम इसको ऐसे करेंगे एक लाग पच्चिस जार कैल्कूलेटर में लिखेंगे divided by 1.12 और दो बार एक बल्टू एक ही तो बात है सुनो मैं कि M प्लस में क्यों जाएगी M प्लस में जा सकते हो M प्लस अच्छा है यह सब सिखाऊंगा मैं वैसे मैं अभी M प्लस में नहीं जा रहा हूं क्योंकि CTC तो बात है जब बात CDC है तो उसको सीधा ही करते है M प्लस में नहीं जाएंगे एक लाख पच्चिस जा डिवाइड़ बाइ 1.12 और दो भारट इक्वल टू कर देंगे तो आंसर भई आएगा हाला कि आप गलत नहीं हो साक्षी मैं बस यही कह रहा हूं कि M प्लस MRC को अभी में छेड़ना नहीं चाहता कैलकुलेटर में पाकि अगर आप M प्लस MRC का यूज करने में एक्सपर्ट हो तो आप कर सकते हो अच्छा कैलकुलेटर की बाद भी समझ लो किसी भी हालत में किसी भी हालत में आपके कैलकुलेटर में जीटी होना जरूरी है याद रखना नो डाउट कि जीटी के बिना भी काम हो जाएगा M प्लस MRC में लेकिन मुझे नहीं करवाना दूसरी बात सुन लो दूसरी बात ये कैलकुलेटर में प्लस अबलिक माइनस का जो बटन होगा प्लस डैस माइनस वो भी जरूरी है बहुत ज़्यादा जरूरी है जब मैं पोर्टपोलियो करवाओंगा उस बटन का मैं यूज करवाओंगा बहुत ज़्यादा आप परिशान हो जाओगे इसलिए मैं आप से बोलो जीटी होना जरूरी है प्लस अब लिक माइनस होना जरूरी और मु होना जरूरी मु लिखर आओगा जिन बच्चों के और सर मान लो नहीं है तो तो कैल्गोड रिज़ आगे से हम ऐसी ही करेंगे एक लाख पच्ची सर डिवाइड़ बाई अब काम की बाद सुननो वेटे काम की बाद अब सुनोगे ध्यांस इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ ठान से सुनना एक लाख पच्ची सर अगर कुछ पच्ची सर अगर कुछ नई भी लिखा तो इन्टू वन तो होता है एगरी होना यार इस बाद से और डिवाइड मैं इसको 1.12 पावर 2 से कर सकता हूँ हाँ सर कर सकते हूँ और फिर मैं इसको वापस लिख रहा हूँ एक इस टेप में एक लाख पच्ची सर इन्टू अब मैं कर रहा हूँ 1 डिवाइड बाए 1.12 दो बार इक्वल टो कि तो यह आगा है 0.7972 और फिर अगर मैं एक लाख पच्ची सर इन्टू 0.7972 से मल्टिप्लाई करूँ अंसर आ गया रुपीस 9-9-6-5 ठीक है मैं क्या कहना चाहता हूँ का आप समझ गया हाँ सर यह बहुत बताना चाहते हूँ यास अंसर वही आएगा अंसर वही आएगा आव इन्हें अब सही हो अब सही हो अंसर वही आएगा बस मैं क्या कहना चाह रहा हूँ ये समझने की कोशिश करो इसको क्या बोला जाता है सर इसको बोला जाता है present value factor याद है present value factor इसी ये इंटर याद करवा रहा हूँ हाँ सर ये है present value factor कितने percent पे है सर 12 percent पे है सर कितने साल का है second year का इसको बोला जाता है present value factor आंसर ये इसमें भी वही आना है इसमें भी वही आना है पर हमको ये भी सीखना पड़ेगा ये तो आता है सर और ये तो आता ही है बड़ी इंपोर्टन बात है हलके में मत लेना क्या ऐसे करोगे और ऐसे करोगे और डिवाइड वाले से करोगे तो क्या answer अलग-अलग आ सकता है पड़ी important बात है हलके में मत लेना बारकों की number कट जाए मेरा question क्या है एक तो ये divide वाला तरीका है तूसरा ये factor वाला तरीका है इससे answer आया 99649 इससे answer आया 99650 सर एक ही रुपए का तो अंतर है अभी एक रुपए का है लेकिन cash flow 3-4 साल 10 साल का रहेगा तो अंतर तो आ जाएगा इससे अलग answer आ रहा है इससे अलग answer आ रहा है एक्जाम में क्या करोगे एक्जाम accurate कौन सा accurate फैस्ट वाला की सेकंड वाल accurate आ सकता अलग answer बिल्कुल 100% और एक्जाम में दिक्कत क्या है फाइनल लेवल पर जब मैं copy देख रहा हूँ तो यार आपका नमबर ही काड़ दिया जाता है वो चाहते है कि जो suggested है जो उनके पास है उससे वो आपकी copy चेक करते है जो भी उनको में के साथ question के नीचे present value factor देगा first वाला correct है लेकिन पता है दिक्कत क्या मालूम है first वाला 100% मैं मानता हूँ ये बिल्कुल accurate है यार लेकिन problem ये है कि ये accurate होने के बाद भी आपका answer कट सकता है और आपको zero number मिल सकता 100% उसकी वज़ा मैं बता रहा हूँ ICAI क्या करता है माल लो question paper तो question paper में न वाव factor दिया रहता तो वो दिखेगा नहीं आपको वहाँ से पर question paper में questions के साथ present value factor दिया रहता है अगर question के साथ present value factor दिया है तो sir आख बंद करना है हम चाहे वो accurate हो आपको यह ऐसे ही काम करना पढ़ेगा आपको present value factor ही निकालना किसी से काम करना पढ़ेगा हाँ अगर question के साथ present value factor नहीं दिया है तो ऐसे काम करेंगे फिर तो यह accurate है ज़ीज़ी और फॉल मैं आपको ज़ीज़ी तो यही मले है लेकिन अगर प्रेजेंट वैली फैक्टर दिया है अगर प्रेजेंट वैली फैक्टर दिया है तो आपका आंसर और इंस्टिटूट का आंसर मैच होना चाहिए एक एक पैसा से मैच होना चाहिए आप भी समझ रहे हो इस बात को और आपका ही नहीं बाकी सारे जितने भी स्ट कैसे करें फिर आपके पास choice है आप ऐसे भी कर सकते हो आप ऐसे भी कर सकते हो ठीक है तर इसको लिखा कैसे जाता है वैसे इसको ऐसे लिखा जाता है अगर मैं कहूं इसको exam में किस तरह से लिखा जाता है यह प्रेजनटेशन important है इसे लिखा जाते है तो piece 125,000 into present value factor कितने percent का ले रहा हूँ तर 12 percent कौन से year का second year ऐसे लिख लिया करो देखो यार calculator चलाना सब जानते है मैं भी time passing कर रहा हूँ मैं भी जानता हूँ आप जानते हैं यह सारी चीज़े तो सर आप क्यों पढ़ा रहा है इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि जब copy लिख रहा हूँ copy में यह सब सारी चीज़े लिखी होनी चाहिए पेपर चेक करने वाले को लगना चाहिए कि यार क्या बजा आ गया है अच्छा सर यह मेरे साथ लिख लेना है दिस ऐक लाख बच्ची तर इंटु 1 डिवाइड एव 1.1 टु एक दू तीन नहीं दू यह तो सलता है 1 डिवाइड 1.1 टू एक दू तर यह कितने डिजीट तक लेना है तीन या चार हमारे CMA का जो इस्टेडी मैट है अधिकतर questions present value factor point के बाद तीन डिजिट तक लिया है और कभी कभी किसी question में चार डिजिट तक लिया है तो अब यार या तो factor दिया रहेगा तो ठीक है और नहीं दिया रहेगा तो तीन या चार ले सकते हैं ऐसा कोई fix rules नहीं है पता लगा किसी question में चार ले रहा हूँ उसने तीन लिया है किसी question मेंने तीन ले लिया तो उसने चार ले लिया आपको factor दिया रहेगा आप निश्चिंत हो जाईए मैं अभी यहां तीन के साथ काम करूँ 797 1,25 एंटो पॉइंटो पॉइंट यह आगे सर यह तो और भी अलग आगे है 9,9,6,5 यस जितना rounded off करोगे answer अलग ही आएगा ठीक है पर उसके लिए बहस नहीं होगी किया तीन लेना है कि चार लेगा चार लेना question में दिया रहेगा जो दिया रहेगा वो ले लेगा चले आगे बहुत हो गया time pass गंटे भी हो गया class को चलो जी final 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 present value आपको निकालना आगे अब जान लेने वाली बात है अब बहतरीन चीज करवा रहा हूँ देखोगे example number 2 अब बहुत है अब आपका knowledge आपका calculator trick काम आने वाला है मैं देखना चाता हूँ कितना calculator चलाना जानते हैं हो जाए देखते हैं final वाले बच्चों को मैं calculator चलाना सिखा रहा हूँ देखते हैं आप देखोगे example number 2 अब जो जवाब दे रहे थे ना अब मैं आपसे जवाब की उम्मीद कर रहा हूँ तर गया भई नया नया बोर्ड है न तू आज example number 2 future value future value को क्या मैं cash inflow बोल सकता हूँ हा सर बोल सकते हूँ cash inflow बोलूँ न cash inflow मिलेगा मुझे एक साल बाद cash inflow मिलेगा मुझे दो साल बाद बोल सकते हूँ कह रहा हूँ cash inflow मुझे पैसा मिलने हुआ है first year पच्चिस जार second year 32,000 थर्ड येर में thousand rate 10% परेन ये first year का future value ये second year का है ये third year rate है 10% परेन मुझे सब मिला कर present value चाहिए it means मुझे चाहिए present value ठीक है ऐसा नहीं है इसको divide किससे करेंगे 1.10 power 1 इसको divide किससे करेंगे 1.10 power 2 याद रखना भाई रूखो इसी के लिए मैंने आज की class लिया हूँ ये समझना जरूरी है करना जरूरी है आप लोगों का कौन से वाले तरीके से करना divide वाले कि multiply वाले तोनों से चाहिए मुझे हाला कि answer अलग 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 आएगा हमें answer match करवाना काम नहीं है तनिसका answer आया 64199 0.85 को मैं ignore करूँगा rounded off करके बताओगे 64199 एक answer आ चुका है 6419 मुझे present value चाहिए पेंदू का भी answer है 64199 64199 ऐसा नहीं लग रहा कि cheating हो रही है यह वहीं गुरूप में ही cheating हो रही 64199 divide वाले से किया कि factor वाले से कि तरशान्थ है 64177 वाओ मुझे उमीद थी कि सब के answer अलग अलग आएगा 64200 पहला divide वाले से कर रहा है कुछ लोग divide वाले से कर रहा है कुछ लोग present value factor तो चलो यार अभी तो मैं आपका साथ check तो नहीं कर सकता मैं divide वाले लिख रहा हूँ सबसे पहले divide वाले से final करते है present value of cash 25,000 divided by 1.10 पावर 1 लिख लेना भाई मैं जानता हूँ जवाब दे रहा है लिख भी लेना लिखो गए रही ना तो खुद की copy सबजब नहीं आईगी कि मैंने किया क्या है करके calculator में सुनो शर्त यह है कि आप pain नहीं चला सकते आप बस इतना लिख लिया है उसके बाद सीधा answer ही लिखने वाले हो आप अब समझ रहे हैं नहीं क्या कहना चाहरा हूँ इसके बाद मुझे ऐसा नहीं है कि इसको divide करके लिखा इसको divide करके allow नहीं है allow नहीं हमरे बास time ही नहीं है हम में सीधा answer लिखना है calculator में क्या किया जाए कि सीधा answer आ जाए पे नहीं चला सकते सिर्फ क्याल्कुलेटर यूज़ करना है कुछ बच्चों का क्याना M प्लस यूज़ करेंगे सर यही तो दिक्कत है मैसेज में न M प्लस MRC को यूज़ करेंगे दिवाइड वाला छीक है चलो देखी लेते हैं मैं बता रहा हूँ साइद आप वही कर रहा हूँ कि कुछ अलग कर रहा हूँ एक बड़ समझ में चाहिए अब बताना वो बस यस रॉंग है या राइट है बस मुझे बताते जाना मैं लखते जाना 5000 बड़ बाइ 1.1 इक्वेल टू M प्लस 30,000 बड़ इक्वेल टू प्लस 20,000 बड़ इक्वेल टू M प्लस और लाश्ट में MRC नहीं है न कुछ गलती दे राइट या रॉंग अच्छा विने का कहना सर गलत है आंसर भाई मेरा भी वोई आना चीए फिर जो आपका आया मैं एक बार कैलोरेटर चला कर देख लेता हूं मेरा आंसर कितना आ रहा मेरे हिसाब से तर पच्छीज आर और दिए बाई 1.10 एकल टो आ प्लस 32,000 दो बार इकल टो आ प्लस 20,000 तीन बार इकल टो आ प्लस और मेरा आंसर आ रहा रहा रूपीज 6,4,1,99 या 1,200 यह आंसर आ रहा मेरा रॉंग क्यों बस इतना बता देना भाई आपको पता भी है कैलकुलेटर में 1.10 से हो गया है आपको कैलकुलेटर चलाना सीखना आपको नहीं मालूम कि 1.10 तो आटोमेटिक से हो गया है आपको बार बार 1.10 कैलकुलेटर में लिखने की ज़रूरत नहीं पढ़ने चाहिए टाइम ही नहीं है हमारे पास मैं कह रहा हूँ कि बार बार आप यहां आपके मन में यह आ रहा है 32,000 divided by फिर 1.10 क्यों नहीं लिखा हाँ ट्रिक सबके अलग-अलग हो सकते है लिकिन बेटे यह जो है मैं आपसे कह रहा हूँ कि डिपेंड करता टाइम कर बहुत सारे तरीके मैं मना नहीं कर रहा हूँ पर यह भी गलत नहीं है और इसमें आपका टाइम बचेगा उसकी वज़ा क्या है क्योंकि आपको बार बार divided by 1.10 नहीं करना पड़े बाकी आप अपना अल्टरनेटिव ट्रिक भी लगा सकते हूँ उसका कोई दिखकते हूँ आंसर क्या कितना आ रहा था 6,4,2,000 कितना था यह अर अंसर तर लेता हूँ किसजार डिवाइड यह 1.10 एक तस थर्टीट एक तस ट्वाइड तस एक तस एमर्स नहीं करना पड़ेखा बस और दूसरा वाला तो कुछ है नहीं है दूसरा वाला हमको आता है फैक्टर वाला 20,000 into 0.909 plus 30,000 into 0.826 plus 20,000 into फैक्टर क्या आएगा 0.751 अंसर निकल नहीं करने है तो जिन लोगों का निकला था रुपीज 6,4177 का भी सही था जिन्होंने फैक्टर लेके गए बस तर तो दोनों चीज सीखना जरूरी है क्योंकि आपने ये इंटर में पढ़ा होगा IRR capital विश्टिंग था की नहीं था भूल गया हूँ तो capital विश्टिंग में एक topic था internal rate operator उसमें एक hit and trial method होटा था उसमें हम पहले एक rate से discounting करते थे फिर दूसरे rate से discounting करते थे M plus और MRC पक का मैं explain कर दूँगा separately हाँ interpolation interpolation तो तब करते थे जब पहले trial करते थे क्योई एक 10 पर्शन ले लिया तो यहां बहुत बड़ा बड़ा काम होने वाला है इसलिए यह divide वाला काम आएगा और सी के मैं आपको पक्का पक्का मैं actually वहां मुझे नाम शो नहीं हो रहा है पर मैं पक्का पक्का आपको अलग से explain कर दूँगा M plus और MRC का क्या यूज और कैसे यूज हो रहा है पक्की यहां बस चीज़े यह है कि मैं plus करते जा रहा हूँ तो मैं उसको memory plus में डालते हुए जा रहा हूँ पक्की इसके विसे में मैं आपको अलग से separate रहा हूँ ठीक है चीज चले आगे हाँ सर बहुत time bus हो गया अब आगे चल रहा है तो यह है यह please मैं आप से फिर से बोल रहा हूँ सभी बच्चों से बाद में मुझे परिशान मत करना की सर फिर से बता देना इसको note कर लेना यह आपके काम की चीज़ जो अभी तक की class शली है जितनी उसमें यह class यह चीज काम किया ठीक है कितने example हो गए है दो number three note का लिए है ना चलूँ आगे अब फिर से आपका number example number cash inflows first year, second year, third year फिर से present value भी मैं पूछूंगा अब target बना के रखना मैं भी थोड़ा घुमाने की कोशिश करता हूं कुछ अच्छा सा बहत्रीन वाला पहले साल आएगा 40,000 फिर साल भी 40,000 फिर साल भी 40,000 पस्तीनी साल सर इसको तो हम कुछ बोलते थे यार, see enter में हर साल cash flow एक जैसा होता है उस तो बोलते थे सर याद नहीं याद हर साल cash flow एक जैसा हो हाँ सर याद आया इसको हम बोलते थे एन्यूटी हाँ बेलकुल सही निश्ची था एन्यूटी बेलकुल सही निश्ची था एन्यूटी बेलकुल सही निश्क याद है मतलब मैं सोचा कि CA Inter CA IPCC या CA Inter भूल गए होगे लेकिन बच्चे अभी नहीं भूले पता है सर एन्यूटी आप rate बताईये ना हम answer बताते हैं खालो ठीक है rate भी बता रहा है और rate ले लेते जिससे हमको discounting करना है discounting सब्दी यूज होता था यार हाँ present value निकालना और rate माल लेते है rate लेते है 12% per annum और मुझे निकालना है क्या present value of cash inflow present value question mark पहले साल 40,000 मिलेगा दूसरे साल भी 40,000 मिलेगा तीसरे साल भी 40,000 अच्छा मैं यह जो बोलता हूँ ना मैं बोलता हूँ present value factor PVF लिखवाया हूँ सायद मैंने तो आप हम कुछ लोग इसको PVIF भी लिखते हैं लिख सकते हो PVF भी लिख सकते हो पर PVF shortcut है यार हम इतना लंबा लिखे यह क्यों answer आ चुका है बच्चों का सभी का answer आया 96073 divide वाले से की factor वाले से तक्छी आपका भी सही है लगबग सभी का उतना ही answer आ divide करके कर रहे हो की factor से 96073 ठीक है 7273 प्रशान्त बिल्गु सही answer अच्छा चाहे सर डिवाइड से ले लीजे चाहे factor से ले लीजे answer तो यह किया divide वाले से कैसे किया जरा बताना मुझे मैं भी तो सुनना चाहूंगा divide वाले से कैसे कि चाहे से लिए जरा जरा कर तो स्टेश जरा एति यूज रहे है विलकुल जरै जरा चाहा 1.10 उसीं जरा ठीक है मैं मिलता हूँ आपसे 40,000 divided by 1.10 equal to equal to टीटी ऐसा तेखूं क्या 40,000 divided by 1.10 equal to टीटी है हाँ सही तो है अंसर आरा रुपीज 9,6 पर मैं इस पे जाही नहीं रहा हूँ अब इसको समझ ले ना बस यह आखरी बात है जो मुझे समझाना प्रिजेंटेबली मैं बात करूँगा फैक्टर बात इन लोगों को फैक्टर का अच्छा खासा नौलेज है कोई दिक्कत की बात नहीं है सुनना ध्यान से पैटे सुनना ध्यान से कैसे काम कर रहा हूँ present value of cash मैं आप से कह रहा हूँ 40,000 पहले साल आ रहा है 1 divided by 1.12 उसको multiply करते हैं पॉइंट एट नाइन थी से फिर 40,000 भी second year भी आएगा तो इसको multiply किसे करेंगे second year के factor से 0.79 7 से फिर 40,000 थर्ड यार भी आएगा यस और उसको multiply करेंगे third year के factor से 0.712 से ठीक है अब क्योंकि बात ऐसी है कि ये सब की सब 40,000, 40,000, 40,000 ये सब की सब 40,000, 40,000, 40,000 common है तो आपके मन में जरूर ये बात आ गई होगी कि सर हम ऐसा नहीं कर सकते कि 40,000 एक ही बार लिख ले हम 40,000 एक ही बार लिख लेते हैं ठीक है और 40,000 एक बार लिखकर into इन factors को इसको इसको और इसको जोड कर लिख देते हैं यही तो होता है यार उसी को तो आप present value नईटी factor बोलते है बस मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि क्यों मैं इनको add कर रहा हूं क्यों GT use कर रहा हूं मैं इन सबको जोडने की कोशिश कर रहा हूं it means मैं कर रहा हूं PVAF PVAF AF का मतलब मिला कर cumulative factor annuity factor कितने बर्षन का लेना भाई 12 बर्षन का कितने साल का लेना है 3 साल तो फिर आ जाएगा चालीस हजार इन्टो 1 डिवाईव 1.12 एक दो तीन जिटो यह आ गया है 2.402 चालीस हजार इन्टो 2.402 अंसर आ गया है रुपीज 9608 अगर यह सब्द यहां देख रहा है न यहां पीवी एएफ लिखा है इसकी जगह अगर मैं लिखता हूं पीवी एफ फारा परशंट और कितने साल का तीसे साल का तो दोनों बातों में अंतर है यह लिखूं तो मतलब अलग होता है और यह लिखूं तो मतलब अलग होता है यह लिखूं तो इस का यूज करना ही पड़ेगा पूरा SFF में यह यूज होने वाला समझ में यह आना चाहिए कि यहां का मतलब क्या होता और यहां का मतलब यह सब हम यूज नहीं करेंगे डिवाइड वाला बहुत कम यूज होने वाला है अल्टिमेटली आपको फैक्टर ही लिखना है तो प्लीज अगर आपने नहीं भी लिखा होगा तो अब इसको प्यार से लिख लो 40,000 into present value entity factor इनको एट कैसे किया जाता है एट कैसे किया जाता है वो आपको पता है 1 divided by 1.12 एक, दो, तीन और फिर जीटी प्रेस कर देना तो यह जाए और सर जिनके बाद जीटी नहीं है वो एम प्लस में डालके कर सकते वो मैं आपको डिसकस नहीं करूंगा क्योंकि जीटी का यूज होने वाला प्लीज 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 तो ऐसा calculator purchase कर ले ना जिसमें ठीक है जी ठक गया हो हाँ सर ठक तो गया है मैं ज़्यादा टाइम नहीं पढ़ाऊँगा जब तक आप मेरे सामने नहीं आऊँगे ना तब तक नहीं पढ़ाऊँगे अभी क्या messages में उतनी अच्छे से बात होती नहीं हमारे बीचे और classes भी हम बहुत ज़्यादा hectic लेकर नहीं चलेगे जब तक एक flow में class नहीं हो जाएगी ऐसा नहीं कि पूरे दो घंटे या धाई गंटे का तो सवाली पैसा इतना तो आप ना मुझे चेल पाऊँगे ना मैं आपको पढ़ाँगा दो घंटे चलाएंगे धंग से चलाएंगे और ऐसा भी नहीं कि दो घंटे पढ़ने ही पढ़ना है एक जगा है वैसे कल डिस्कस किया था छोटा सा पर एम्यू बेटन का भी यूज है और धंट का यूज है मुझे टाइम देना वह बताऊंगा बहुत सारी जगह है उसमें से एक जगह कल मैंने बताये था कि कैसी यूज होता है एम्यू बटन मैं आपके साथ डिस्कस कर दूँगा कल मैं डिस्कस करूँगा इसमेट आज वैसे भी हमारा साड़े आट सवाट बजगे हैं और मैं बहुत ज़्यादा आज भी क्लास ऐसा नहीं कि मैं नौ बज़े तक लूँगा मेरा टार्गेट है कम से कम यह प्रेजेंट वाल्यू खत कैलकुलेटर का माश्टर तो हो नहीं पड़ेगा याश क्या कर ले क्योंकि एक और वज़ा है ना यार मल्टीबल चोईस कोश्चन है चार्गेट वो है हमारा तो अगर जो चीज अब मैं आपको एक बाद बता रहा है अब जब पूछ लिया है एक हलकी रफली चीज बता र कि किसी प्रोड़क्ट का कॉश्ट है पचीज सो रूप कोई प्रोड़क्ट है कैलकुलेटर पकड़ो लो कैलकुलेटर का कॉश्ट है यार पचीज सो रुपया में मैंने खरीदा है और मैं उसको बेचना चाहतू मेरा काम में ट्रेडिंग माला कैलकुलेटर खरीद कर profit पे profit पे बेचता हूँ और profit कितना है तो profit है 20% of किसका sales का selling price का 20% profit कमाता हूँ cost कितना है 2500 रुपए क्या कोई मुझे ये बता सकता है कि selling price क्या आएगा ऐसा खूब करते थे हम लोग CA foundation में CA foundation में ये तो question आते थे कोई है 2125 निशिता 2125 किशन निकाल कैसे लेते हूँ हाँ ये पढ़ा यार आप ऐसा भी पढ़ते हैं 1 5th of sales is equal to 1 4th of cost और जो 1 4th आया वह ऐसा भी कर लो लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ भाई जिन लोगों को समझना है मैं आपको बस calculator बता रहा हूँ M.U. से हाँ बेलकुल निशिता M.U. से कर सकते मैं M.U. से ही कर वा रहा हूँ अगर मैं कहता हूँ M.U. से ऐसे हो सकता 2500 M.U. 20% करोगे तो 3125 है जाएगा मैं बहुत ज़्यादा डिटेल डिस्कस नहीं कर सकता आपके साथ पर M.U. का इसके अलावा भी बहुत ज़गा यूज है M.U. का मतलब क्या होता है मिनिंग क्या होता है वो सब बेकार की बाते आराम से पढ़ लेंगे अभी हम इस पर नहीं जा रहा है अभी हमारा यही काम चल ज़गा ठीक है चलो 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 अब आगे एक फोटा सा टॉपिक और है छोटी सी चीज है अच्छा M.U. बेटन नहीं है तो क्या काम चल सकता है चल सकता है हमारे पर हम दूसरी टेक्निक से कब मैं आपको वेजनती दूसरी टेक्निक से से ठीक है तो भी चल जाए पर चीटी होना ज़रूरी है चीटी होगा तभी काम हो चलो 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 आगे चले यह सर आखरी काम कर रहा है आखरी काम अभी अभी टारगेट से भटा करा है हम लोग अभी टारगेट से भटा करा है हम वापस आते हैं और जो प्रेजेंट वैल्यू है वह वाला काम करते हैं और फिर देखेंगे क्लास हम और कितने टाइम तक चला सकते हैं, मेरे ख्यास से ज्यादा नहीं, पस एक छोटा सा टॉपिक है, वो डिस्कुस करें, क्या हमें present value निकलना आ गया है, yes, क्या हमें future value निकलना आ गया, yes, थोड़ा बहुत आ गया, यह नहीं कहा रहा हूं कि अभी आप expert हो गया, वो expert मे करूँगा, अब ध्यान से समझना, थान से, त्यार हो, और कुछ home bar के भी दूँगा, अब करके आना वह हो, पहले एक छोटी सी चीज पूछ रहा हूं, एक्जामपल लिख नहीं रहा हूं, आप ही से पूछ रहा हूं, आप मुझे जवाब देना, मान लो यार, एक लाख रुपए, मान लो, एक लाख रुपए, रेट है, मान लो, बारा परशन, पर रेनम, तो बताओ, दो साल बात का future value क्या है का, तब क्यों अभी तो बता दो, एक लाख, बारा परशन के जगा, रेट चैंज कर रहा हूं, पंदरा परशन, एक लाख रुपए, present value है, पंदरा परशन, पर रेनम के हिसाब से, तो दो साल बात, बता सकते है, future value क्या है, जल दिसे, आंसर चाहिए, यारफ, प्लस पंदरा परशन, प्लस पंदरा परशन, प्लस पंदरा परशन, आंसर आ गया, 1, 3, 2, 2, 5, 0, बस मुझे अब थोड़ा सा साथ चाहिए, आप लोगों का, दिखोगे, example, example number 4, दिखना है, copy में ये काम आने वाला ये example, present value है, एक लाख, ठीक है, और future value है, add the end of, here 2, 1, 3, 2, 2, 5, 0, था हीं क्यों से मांगे, पंदरा परशन दिख तो नहीं रहे हैं आपको, तू बताओ, rate क्या, 15 परशन जवाब बत दे रहा हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ, मैं क्या कहना चाहता हूँ, सुनना ध्यान से, मैं क्या की बोल रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ, क्यार एक लाख रुपए को आज हम invest करते हैं, तो 2 साल बाद मुझे मिलेगा, एक लाख बतीस जार दोस्तों पचास हिंदी अच्छी होगी, मुझे उम्मीद है, वान लाख थर्टी टू थाउजन टू फिप्टी, दो साल बाद, इसका मतलब या हर साल कमा रहे हूँ, हर साल कितना परशन इसका है, सवाल यह है कि इसको प्रिजेंट कैसे करें, दिखाएंगे कैसे, लिख लो मेरे सथ-सथ, यह लिखो, अगला कोश्चन, क्योंकि अभी रेट पता है, तो मैं आप जवाब भी दोगे, तो क्या दोगे, फिफ्टीन परशन, अभी इसको लिख लेते, अगला मैं आपसे पूच हूँ, कैसे लिखेंगे सर, ऐसे लिखेंगे क्योंकि हमको पता है, पता है सर की फिटर वैल्यू, या फिर ऐसे कर, प्रेजेंट वैल्यू, अन्पार, पावर, फिल्ट फिजर वैल्यू, यह न, सब प्रेजेंट वैल्यू पता है हमको, एक लाक, बन प्लस रेट ही तो नहीं मालूम, पर यह तो मालूम है कि, दो साल बाके लिए इनवेश्टमेंट कर रहा है, और फिचर वैल्यू है, एक लाक, किस जर्द तो पचास, लेकरे, मैट्स कैसा है अब लोगों का, ठीक है, ठीक है सर, अब यह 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 ऐसे डिवाइड हो जाता है न, हाँ सर, प्लस आर पावर, एक लग, किस जर्द आगे क्या करेंगे, अन प्लस आर इसे, पाइव जिए, कि बात क्या करना होता है, सर, यह है स्क्वेर, सर, क्या लगाना होता है, स्क्वेर रूट, या फिर इससे भी सिंपल तरीका है, 1.50, पावर कर देंगे, 1 by 2, एक ही बात होती, यह बड़ा यूज होने वाला, एक ही बात होती, हाँ, रूट भी लगा सकते हो, और पावर 1 by 2 भी कर सकते हो, दोनों का मतलब एक ही है, कि स्क्वेर रूट करूँ, तो अगर मैं करूँ, 1.32250, तो मैं स्क्वेर रूट करूँ, अंसर आ गया है, 1 प्लस R, इसी, 0.15, R, इसी, यह माइनस वन हो जाएगा, 1.15, 1 हो जाएगा, तो फाइनली, अंसर आ जाएगा, 0.15, या, इसी को पर्षेंटेज में दिखाना है, तो 15, आप यह मत सोचना, कि मैं आपको छोड़ दूँगा, ऐसे, मैं क्लास ओवर करने से पहले, आप से, मैं पाच लिख दूँगा, मैं आठ लिख दूँगा, सॉल्क आपको करना है, साइंटिफिक कैल्कुलिटर यूज नहीं करेगा, कोई भी मोबाईल यूज नहीं करेगा, ठीक है सर, अब तयार हो आप लोग, क्योंकि रेट आपको पता था, तो बताने वाली बात थी, अब तयार हो, अब रेट सिर्फ मुझे पता है, ठीक है, अभी रेट सिर्फ मुझे पता है, हो जाए, अब आपका नमबर, चलो जी, प्रेजेंट वैल्यू, एक लाग, टार, टूचर वैल्यू, पॉर्थ येर का मतलब समझी गयोगे, पॉर्थ येर का मतलब होता है, फॉर्थ येर के एंड में, बहुत सारी कहानी लिखने में टाइम क्यों कर आप, रेट मुझे मालूम होगा सिर्फ, एक पच्चास लगा के टूएक, मैं भी देखना चाहता हूँ, कितने बच्चे जवाब दे सकते हैं, हो जाया स्थ, गलत आंसर आने पर, तनिस्क का आंसर है 17 पर्षन, गलत आंसर आने पर 100 रुपए फाइन, प्रशान्त का भी 17 पर्षन, वाव सभी का, वेजनती का भी 17 पर्षन, मतलब सभी बच्चे यार, 16.99 शर्, तो 17 ले सकते हूँ, ऐसा कुछ नहीं, रोहान, ताक्षी 16.99 ठीक है राउनेट आफ कर सकते हैं इसको 17 ले सकते हैं 17 सही है सही है सभी का सही है अब देखो न अब जब 17 दिया तो मैं इधर खेलूंगा ठीक है ठीक है न सरहन तहीं आ रहा है इसको solve कर ले क्या solve कर लेते हैं एक लाग पचास जार वन प्लस आर पावर फो यह आगए 281083 ठीक है सर तो 1 प्लस आर इस एक्वल टू 81083 डिवाइडिड बाई क्या हो जाएगा 150,000 अब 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 लिखूं कैसे जो भी डिवाइड होगा square root इधर कितना लिखूंगा 2 या 4 तो लिखते हैं नहीं कुछ 4 लिखूंगी 2 लिखूंगी लिखना तो पड़ेगा यार IC AI सिप 17% बोलकर नंबर नहीं देगा प्रेजेंटेशन तो अपको दिखाना पड़ेगा तो दिखाओगे क्या question यह यहाँ 4 लिखा जाए या तो यहाँ 2 लिखा जाए 2 पक्का वाओ वस मज़ा गया 2 या 4 अच्छा 3 होता तो यहाँ क्या लिखते तो चलो बहुत सारे बच्चों का अलग-अलग राय है किसी का कहना है 2 लिखो किसी का लेना कहना 4 लिखो या तो इसको ऐसे कर सकते 281083 पर यहाँ 4 है तो कितना लिखो अगरी हो सब लोग तो सब मज़ा नहीं आ रहा है यह पावर वाला ठीक है चले आगे इसी को शक होगा ना तो फिर वो देख लेना भाई उतना मैश मेरा श्ट्रॉंग नहीं है मुझे उतना मैश नहीं आथा मेरा मैश में बहुत जादा नंबर तो है नहीं है चलो जी आगे चले आगे चले आगे चले आगे चले आगे चले आगे चले आखरी काम है आखरी एक्जामपल है बस उन ना में मेरी बात आखरी एक्जामपल है सोच समझ के जवाब देना लाश्ट एक्जाम्पल है जो जवाब देगा पक्का चलो पहले एक्जाम्पल दो लिखो सर आप देख लिया ना यह नोट आंसर आ कितना आ रहा आंसर आर इस इक्वल टू 17 बश्न सभी बच्चों ने कर लिया था पस कोश्चन यह था कि यहां 4 लिखा जाएगी 2 लिखा जा लिख्जाम्पल देखते हैं एक्जाम्पल क्लास तो पूरे 9 बजे तक मैंने का न अभी थोड़ा सा फ्लो बनेगा क्लास आप सामने होगे आप मुझसे बोलोगे मैं आपसे बोलोगे वह अलग मजाएगा फिल अलग है आपको अभी लग नहीं रहोगा कि आप सीए फाइन लाश्ट एक्जाम्पल रहेगा इसके बाद हम क्लास ओवर करेंगे पूशिस करेंगे धीरे धीरे मैं अलब एक दो थिन क्लास तक ऐसा जाएगा उसके बाद हमारी प्रॉपर क्लास होगी 7-29 जब हमारा चैप्टर इस्टा प्रेजेंड वैल्यू चैलेंज वाला है, चैलेंज वाला कोशन, देखना जाता हूँ कौन-कौन से वच्चे कर से सर प्रेजेंड वैल्यू कितना लिखर है, प्रेजेंड वैल्यू लिखर एक लाख अच्छे सी जार ट्यूचर वैल्यू सब कत का है 50 ये रेंड का ठीक मुझे क्या है rate बताना है आपको कुछ बच्चे तो rate निकाल भी लिये होगे यभी तक रुख जाओ थोड़ा सा भीट करो अच्छा सा rate ले लिया कर बताना है और में तरा ये ये लिया कर दो में तो तो त्री जीरो की तो तो त्री जीरो क्या लगता है और अच्छी बात है कि आंसर सिर्फ मुझे मालूम है और मैं आप से उम्मीद कर रहा हूं कि कोई तो निकालेगा तनिष्क का अंसर है 13 परस्ट एक अंसर आ चुका है तनिष्क का अंसर है 13 परस्ट ताक्षी 13 परस्ट निशीता 13 परस्ट तारे सही है मानना पड़ेगा यार मैं तो सोच रहा था यार बच्चे को विलकुली बेसिक से पढ़ाना है और सब समझदार बच्चे हैं सब रैंक होल्डर बैटे मेरे सामने रेजन तीस 13 परस्ट सब सही है वांशो 13 परस्ट आंश 13 परस्ट वाव चलो मैं भी निकाल लो पता नहीं आपने कैसे निकाला है ट्राइल नन एरर तो नहीं किया ना कि चलो 10 से ट्राइल मारते फिर 11 से फिर 12 से फिर 13 से ऐसा तो नहीं किया होगा मुझे उम्मीद है आपसे एक लाग प्वेच्ट नन प्लस और पाइफ 4 एक अभी क्या करना है 1 प्लस आर पावर 4 प्लस 5 और ट्राइब बाइद बाए लगपचीज रोगश्ट तो सर और इसी इसी पूर्थ्री पूर्डिवाइट पड़ी पॉइंट पूर पूर्थ्री ज़्यादा नहीं ले रहा हूं मैं और यहां है टाया तो यहां के आगे है पावर वाइफाइफ अच्छा बच्चों का कहना सर हम डर्टी पावर यूज़ करने से बोला जाता है डर्टी पावर फाइनल में फाइनल में जो यूज़ होगा न इसको बोलता है डर्टी पावर ठीक है बिल्गोल सही है सुनो ICAI क्या करता पहले सुननो आपका खोल कर देखे कि मॉडूल जो आया है नया इस्टेडिमेट नहीं खोला सर इतना कहा हमारे पास्ट है कोई बाद मैं कहा रहा हूँ कि ICAI इस कोश्चन को कैसे शॉल इस कोश्चन को ऐसे शॉल करता यह लिख लिया आप भी ऐसे लिखोगे और उसके बाद 1 प्लस R is equal to 1.13 ICAI यह नहीं बताता आप से कि यह 1.13 कहां से आया है यह तो आपको निकलना पड़ेगा R is equal to 1.13 minus 1 तो सर 0.13 या फिर कितना 13 पस institute कभी भी आपसे यह नहीं बताएगा यह आया कहां से यह तो आपको निकलना पड़े और यह जो power दिख रहा है ना यह power यह power को हम क्या बोलते है 30 power मतलब सार अगर 2 है 4 है तो वो हो जाता है पर इस type का power है उसके लिए हमको log का ही यूज करें log table आएगा log table भी आएगा धीरे से आएगा पर वो log को भी हम calculator से एक solve करें अब calculator में एक जुगार लगाया जाए अब calculator में कैसे जुगार लगाया है बोले कुछ step से जो हमको follow करना पर और सुनो करना ही बढ़ेगा हमारे पास option नहीं है कि बच्चे सोचेगी कि नहीं कि यार सर कोई दूसरा alternative कोई दूसरा alternative नहीं है तो कौन सा power वो लगा जाता dirty power याद रखना सब C.A. final वाले बच्चे जानते हैं तो आप ये मत बोलना कि dirty power क्या होता हमको नहीं मालूं सब को पता करना क्या होता है बताया था आपने सबसे पहला काम होगा कि हम जो भी दिया है कितना दिया है 1.8 और और नहीं इसको क्या करेंगे सर इसको करेंगे square root कितने बार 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 कुछ बच्चे 13 बार करते वो भी कोई गलत नहीं है ऐसा भी कर सकते यह foundation में भी पड़ा हुआ है आपका बार बार हाँ first अच्छा first time सुन रहा है कोई दिक्कत नहीं है मैं आपको करवा दूँगा पर यह लाने की कोशिस कर रहे इसको shawl करने की कोशिस shawl करने की कोशिस कर रहे तो इसको shawl आप dirty power ना भी बोलो क्योंकि book में कोई copy में हमको लिखना नहीं पड़ेगा कि हम dirty power लगा रहे पर dirty power सब्द आएगा न तो आपको कोई side वाला भी बोलेगा कि dirty power यूज कर ले न तो आपको पता लगना चाहिए कि यार यह steps हमको follow कर ठीक है तो बारा बार इसको square root करना है इट मिन्स कैसे करना 1.8 1.84 2.43 square root कितने बार बारा बार एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा उसके बाद जो भी answer आएगा क्या करोगे minus 1 minus 1 उसके बाद जो भी answer आएगा क्या करोगे into power into 1 by 5 जो भी answer आएगा वापस क्या करोगे plus 1 plus 1 जो भी answer आएगा उसको क्या करोगे into equal to वापस कितने बार करोगे बारा बार एक दो चार पांच छे साथ नो दस बार और आपका final answer आजाएगा one point पुछो बहुत सारे doubts आएगे इसको कहीं copy में note करना होगा और कोई option नहीं है पहला ये ये बारा क्यों आया पहली बार चाहे ये पावर कुछ भी क्यो नहीं हो चाहे ये figure कुछ भी क्यो नहीं हो हमेशा हमको 12 times ही करना है minus 1 fix है बस change कहा होगा सर बस इतना बताओ दो variable दो जगा change होगा चाहे पावर कोई भी क्यो नहीं हो एक तो यहाँ change होगा और एक यहाँ change होगा अगर यहाँ जो भी figure है सबसे पहले यहाँ लिखना पड़ेगा अगर पावर होता 1 by 8 तो यहाँ लिखते 1 by 8 अगर पावर होता 2 by 3 तो यहाँ into करते 2 by 3 सर यह 12 पर आया है क्या logic क्या है मैं logic नहीं समझाना चाहता हमें log का use किया हूँ मैं CDC बता रहा हूँ calculator का इस तरह से जुगाड किया हाँ लेकिन एक बात है answer कभी गलत नहीं आए इसका logic नहीं दिया जा सकता जो कह रहे है कि सर logic बता दो कि 12 क्यों आया या minus 1 क्यों हो रहा है या plus क्यों नहीं हो रहा है यह आपको याद रखना पड़ेगा या तो फिर इसका दूसरा भी टेकनिक है यह 13 पर निकलने का दूसरा भी टेकनिक है hit and trial method पर अभी मैं उस पे नहीं आ रहा हूँ यह याद नहीं करना चाहता है मत करो मेरे पास दूसरा और दूसरा logic के साथ तो अभी इस matter पर मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा यह आपको अपनी copy में note down कर लेना और पहली page में note down कर लेना क्योंकि इस का यूज में बार बार करूँ 13% कैसे आया दूसरा भी तरीका logic के साथ वो भी मैं आपको समझा दूँ ठीक है ठीक है अब मैं बहुत ज़्यादा अपस के साथ बात नहीं कर सकता अभी मैं class over कर रहा हूँ और time value of money लग भग ठीक थोड़ी बहुत बात ये present value कैसे निकालना है future value कैसे निकालना है ये चार्शी है हमने सीखा ये अभी उतने काम की चीज़ नहीं है लिखवा दिया जब आगे आएगा question तब बात करेंगे logic के साथ भी बात कर लेंगे पर इसके पीछे कोई logic है मुझे बहुत अच्छा लगा इस तरह से जब मैं class ले रहा हूँ और आप सबसे बड़ी बात क्या है सबसे बड़ी बात है अच्छा doubts किस number पे आप post सकते है देखो वैसे तो group है पर group में doubts के लावा सारी बाते होती है तो नो technical issue का आप ता है ना प्लीज ग्रूप में ना पूछो यार अच्छा बच्चों ने तो और एक group बना लिया और किसमस से मुझे भी जोड लिया उस group में अब मैं भी देख रहा था कि क्या चल रहा है आप लोगों का वो सब्सक्राई के अलावा सारी बात हो रही है तो सुनो मेरा यह कहना है doubts अगर पूछ रहकते तो group में पूछ लो पर जिन लोगों को group में पूछने में दिक्कत है तो वो personal मुझे doubts मेरा number दे रहा हूँ मैं आपको उस number पे doubts पूछ सकते whatsapp कर सकते और call कर सकते 99 77 22 35 99 यह मेरा number है इस पे आप सीधा मुझे whatsapp भी कर सकते हूँ और मुझे इसके अलावा call भी कर सकते हूँ कभी भी call कर सकते हूँ तुबर class रहते उसके बाद दिनवार में free काम नहीं call कर सकते हूँ अच्छा सबसे बड़ी मा थे पिछली भी बैच में ने live classes लिया था अभी भी में live classes ले रहा हूँ दिक्कत क्या हो रही सुनो तुरू में जोश रहता है फिर जोश ठंडा हो जाता है पस यार बस आपसे यही साथ चाहिए मुझे अपनी तरब से पूरी मैनत करो आपका views का दिक्कत है आपका validity का दिक्कत है तो बिलकुल tension मत लीजिए आपका November 25 September है तो मैं बैठा हूँ ना यार validity कोई 2 साल और साल छोड़ दो वो मैं बढ़ा दूँगा मेरी guarantee है आपका आपका जब तक exam रहेगा तब तक मैं आपके साथ में हूँ आपके class की validity expire नहीं होगी ये मेरी guarantee बस मुझे आपका साथ चाहिए आप बस मुझे class मेरे साथ regular करते चाहिए मैं आपका ज़्यादा time सिर्फ 2 गंडे लूँगा 2 गंडे में भी मैं आपका time pass नहीं करूँगा आज तो ये समझाना जरूरी था मुझे 2 गंडे दीजिए November तक मैं आपको SFM expert कर दूँगा ठीक है आपकी मर्जी class over कर रहा है अभी कल मिलते हैं इसी time पे 7 बजे और अभी book नहीं लगेगी Saturday तक कोशिश कर रहा हूँ जब मेरा Zoom का application हो जाएगा Zoom हो जाएगा अभी कुछ technical issue जब रहा है और ज़्यदा मचाएगा November 20 मतलब कोई ऐसा बच्चा तो नहीं है जो November 23 का है November end तक class होने वाली है November 23 end तक class होने वाली है ठीक है उससे पहले खतम नहीं हो सकती लंबी class इसे पक्का यार देखो मेरी बास समझो बहुत सारे लोगों का ये कहना है हाँ जी सुनोगे मेरी बात पहले सुन लो मैं क्या कहना चाहता हूँ बहुत सारे बच्चों का ये बहुत सारे बच्चों ने टीचर्स की बात करो ये कहना है कि हो सकता नियू सिलेबस आया है तो question paper पर जो मैं 24 की बात करूँ कि जो sir question paper है वो सायद study mat से ही आएगा ये भी कहना है पर एक कुछ teachers का ये भी कहना है क्योंकि अभी 8 subject है और 8 subject से लगबग 6 subject हो गए ये 6 भी छोड़ दो, optional को भी छोड़ो 5 ही subject है जब अगर subjects कम कर दिया तो paper पर मुश्किल कर देगा, हमको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा हो सकता है चाहे paper easy आए चाहे paper muskill है हमको हमको पूरी तैयारी करना एक एक question, मेरा बस ये कहना study mat का एक भी example ना रह जाए हमसे तब कुछ कर ले new study mat और साथ में past में जितने भी question से MTP, RTP with concept कर ले हमारा काम खतम हो जाए हम नहीं जानते paper कैसे आने वाला test देंगे और काम करें वागी कल बात करेंगे, बात करते रहेंगे thank you so much, good night और homework में आपको बहुत कम दूँगा, क्योंकि मैं भी जानता हूँ आपका office है, ठीक है तो office जरूरी है, तो मैं कोशिश करूँगा आपको homework ना दूँ, कम से कम दूँ और classes जो live नहीं देख पाते हैं उनकी सायद 10-10.30 बज़े तक class upload हो जाएगे, गूगल Google Drive में जो आप देख रहे हो ना, उसके अलावा दो views or, okay, thank you so much, bye bye